नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Bharatvarsh और मैं हूं आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं पंकज कुमार जी। और मसला है महाराष्ट्र का। यूं तो सियासत में ना कोई बहुत लंबा दुश्मन होता है, ना कोई बहुत लंबा दोस्त होता है, सियासत में सब कुछ संभव है और ये बात महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के हवाले से निकल कर आई है। पंकज जी, उद्धव ठाकरे कह रहे हैं कि, और उन्होंने रेल राज्य मंत्री को कहा है, Raosaheb danve को कहा है कि हमारे भावी साथी हैं। अभी कुछ दिन पहले की बात है जब बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं चंद्रकांत पाटिल, उन्होंने भी यही कुछ ऐसा ही संकेत दिया था। ये खिचड़ी पक क्या रही है? क्या ये हम कहें कि आने वाले समय में शिवसेना और बीजेपी साथ नजर आ सकते हैं?
देखिए, पिछले एक साल से ये बात शिवसेना के अंदर से काफ़ी तेज़ी से उठ रही है।
हम्म।
उसके कई विधायकों ने चिट्ठी जो है शिवसेना प्रमुख को लिखा कि अगर हम इसी तरह कांग्रेस और एनसीपी के साथ काम करते रहे तो हमारे जो भी वोट बैंक है वो ख़त्म हो जाएंगे, हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा।
हम्म। ठीक है।
अब ये देखने वाली बात है कि किस तरह से उद्धव ठाकरे रिएक्ट करते हैं, क्योंकि जिस तरह के ताज़ा बयान है, आप बयान पर ध्यान दीजिए, जिस तरह से उद्धव ठाकरे ने कहा कि रेल राज्य मंत्री हमारे भावी दोस्त हैं, और साथ ही साथ जो देवेंद्र फडणवीस हैं, जो महाराष्ट्र बीजेपी के नेता हैं, वो ये कहते हैं कि ये जो अलायंस है वो अनैसर्गिक है, ये लंबा चलने वाला नहीं था, ये नेचुरल नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जाहिर तौर पर वो हमारे पुराने साथी रहे हैं और उनके जो स्टेटमेंट हैं वो स्वागत योग्य है।
हम्म।
तो ये समझा जा सकता है कि जिस तरह से दो दिन पहले भी जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने भी कहा कि मुझे पूर्व मंत्री नहीं कहा जाए, तो ये कई सारे सिग्नल्स हैं जो बता रहे हैं कि दोनों पार्टियों के बीच में क्या खिचड़ी पक रही है।
हाँ। हाँ। हाँ।
पर मैं आपको ये बताना चाहूंगा आकाश कि जिस तरह से 89 से 2014 तक दोनों पार्टियों के बीच में अलायंस रहा, वो काफी लंबा अलायंस था और वो नेचुरल अलायंस था, क्योंकि बाबा साहब ठाकरे भी उसी तरह का पॉलिटिक्स करते थे जिस तरह बीजेपी करती आ रही थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो जाहिर तौर पर पिछले कुछ सालों से जरूर इन तीन पार्टीज का अलायंस है, चाहे एनसीपी या कांग्रेस, लेकिन शिवसेना के अंदर खलबली है और यही वजह है कि उद्धव ठाकरे जो शिवसेना प्रमुख हैं उन्होंने ये बात कही।
हम्म। हम्म। लेकिन लेकिन पंकज जी, फिर घूम फिर के तो फिर हम मुख्यमंत्री की कुर्सी पर आकर टिक जाते हैं ना भाई। सारा विवाद तो सीएम की कुर्सी का है। आज भी बीजेपी विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी 105 विधायकों के साथ में, तो सवाल तो फिर कुर्सी का ही है। और कुर्सी पर अलग हुए तो कुर्सी पर मिलेंगे, तो कुर्सी पर मिलेंगे तो कुर्सी पर बैठेगा कौन, बीजेपी या शिवसेना?
देखिए, ये तो आने वाले समय में पता चल पाएगा, लेकिन शिवसेना ने एक बात तो प्रूफ कर दिया कि अगर हम तुम्हारे साथ नहीं हैं तो तुम सत्ता में नहीं आ पाओगे।
हम्म। अच्छा।
इस बार उसने ये तो साबित कर दिया, अपना पॉइंट प्रूफ कर दिया।
हम्म।
पर यह बात जरूर है कि जिस मुद्दे पर दोनों अलग हुए थे, क्योंकि बीजेपी के पास 105 एमएलए है, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, फिर भी बीजेपी किस तरह का समझौता करती है ये देखने वाली बात होगी।
हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन जिस तरह से बड़े नेताओं के बयान हैं वो ये साफ जाहिर जरूर कर रहे हैं कि आने वाले समय में दोनों पार्टियां फिर से एक साथ हो सकती हैं।
हाँ, एक साथ हो सकती हैं। लेकिन थोड़ा सा इतिहास में चलते हैं, जरा पीछे चलेंगे तो फिर हम ये देखते हैं कि एक जो परंपरा रहती है सहयोगी दलों के साथ में राष्ट्रीय पार्टियों की, कि सेंट्रल में बड़े भाई की भूमिका राष्ट्रीय पार्टी निभाती है और स्टेट में बड़े भाई की भूमिका कहीं छत्रप निभाते हैं और कहीं राष्ट्रीय पार्टी भी हावी रहती है। अब क्या महाराष्ट्र की राजनीति में जो बड़े और छोटे भाई की जो बात थी उसमें कहीं ना कहीं एक बदलाव मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बनने के बाद यह हुआ है, अब वो सौदेबाजी उस तरीके से होगी?
देखिए, जाहिर तौर पर बीजेपी ये जरूर सवाल रखेगी कि उसके पास 105 एमएलए हैं, पर आप ये भी मत भूलिए कि पहले बीजेपी के लीडर कोई और होते थे।
हाँ।
जब से मोदी लीडर बने महाराष्ट्र में फिर से कि वो ड्राइविंग सीट पे बीजेपी बैठेगी, उस तरह का पॉलिटिक्स चलने लगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप बिहार की बात करें तो इस बार किसी तरह से नीतीश कुमार को सीएम जरूर मान लिया, लेकिन अब बिहार बीजेपी के अंदर से ये आवाज उठने लगी है कि 2024 तक बीजेपी ड्राइविंग सीट पर होगी।
हम्म। हाँ। हाँ।
पर महाराष्ट्र की राजनीति जिस तरह से लगातार बदल रही है पिछले कुछ दिनों में, क्योंकि शिवसेना के अंदर से भी भारी दबाव है एमएलएज का, तो ये देखना होगा कि दोनों पार्टियों का सुलह और समझौता किन किन मुद्दे पर होता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
लेकिन जब बड़े नेता इस तरह का इंडिकेशन देते हैं, इसका मतलब है कि बहुत तगड़े तरीके से खिचड़ी पक रही है दोनों पार्टियों के बीच में।
हाँ। हाँ।
दोनों एक दूसरे के बयान का स्वागत कर रहे हैं, Welcome कर रहे हैं।
हाँ।
ये कोई छोटी बात नहीं है, ये साफ इंडिकेट करता है कि आने वाले समय में अब किन मुद्दों पर सहमति बनी है ये तो सामने बाद में आ पाएगा, लेकिन ये जरूर दिखाई पड़ रहा है कि दोनों पार्टियां बेहद आसपास आ चुकी हैं और उनके स्टेटमेंट इन बातों के इंडिकेशंस हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल, दोनों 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 पार्टियां एक दूसरे के आसपास नजर आ रही हैं और जिस तरीके की बयानबाजी हो रही है, चाहे वो उद्धव ठाकरे के लेवल पर भावी साथी बताया गया है या फिर जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष है चंद्रकांत पाटिल उनकी तरफ से जो बयान आए हैं, लेकिन फिर भी इन सब के बीच एनसीपी, कांग्रेस जो कहीं ना कहीं कुर्सी के चार पाए होते हैं तो उसमें तीन पाए ये भी हैं, ये क्या करेंगे फिर अब?
देखिए, ये यही तो बात उठ रहा है शिवसेना के अंदर से कि ये हमारा नेचुरल अलायंस नहीं है।
हम्म।
जाहिर तौर पर ये विपक्ष में बैठेंगे, ये ये तो साफ समझ में आता है, क्योंकि बीजेपी और शिवसेना एक साथ होती है तो उनकी सरकार बनने के पूरे चांसेस हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यही बात वहां के राज्य मंत्री अब्दुल सत्तार ने भी कहा है कि अगर सरकार बन जाती है तो केंद्र और राज्य में बेहतर तालमेल होगा।
हम्म।
अब ये देखना होगा कि सरकार किस शर्त पर बनती है, ये खोलना बाकी है।
हम्म।
क्या सीएम बीजेपी का होगा या शिवसेना का, यही एक सबसे बड़ा पॉइंट है जो कि विवादास्पद मुद्दा रहा है दोनों के बीच में।
हम्म। और यही सुलझना बाकी है। लेकिन एक आखिरी सवाल पंकज जी, लेकिन इन सब के बीच हम ये तो कह सकते हैं ताल ठोंक कर कि हाँ आ, सरकार किसी की भी बने, सत्ता में भागीदारी कहें या सत्ता में शिवसेना रहेगी, चाहे इधर रहे चाहे उधर रहे।
इसमें तो कोई शक नहीं है, क्योंकि अगर स्टेट की बात करें, हो सकता है जब स्टेट में अलायंस होगा तो निश्चित तौर पर केंद्र में भी भागीदारी हो सकती है।
हम्म।
और शिवसेना की पॉलिटिक्स 89 से यही रही। 2014 में दोनों अलग जरूर हुए, फिर चुनाव के बाद असेंबली इलेक्शन के बाद फिर साथ हुए, लेकिन फिर कुछ सालों बाद दोनों साथ चुनाव लड़े, लेकिन सीटें ज़्यादा आई, बीजेपी चीफ मिनिस्टरशिप चाहती थी, जो कि शिवसेना उसके लिए तैयार नहीं हुई।
तैयार नहीं थी। और अब कहीं ना कहीं एक अंदर खाने जो खिचड़ी पकती हुई नजर आ रही है, उसका जो लब्बलुआब है वो ये है कि आने वाले समय में अगर शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र की राजनीति में एक साथ नजर आए तो आप चौंकिएगा नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया पंकज जी इस तमाम जानकारी के लिए आपका। यहाँ रुक रहे हैं, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए TV9 Bharatvarsh.
हमने की गलती फिर एक बार, कोरोना ने किया दोबारा प्रहार। मास्क, दो गज दूरी, करें अपनी सुरक्षा पूरी। कोरोना टीका हम सबको लगाना है, मिलकर साथ समझदारी से कोरोना को हराना है।